दोस्तों, आज हम इस video में अपने उत्तर प्रदेश के एक ऐसे शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी 600 करोड़ की पूरी संपत्ति दान कर दी। जी हाँ दोस्तों, आपने सही पहचाना, उनका नाम है Dr. Arvind goyal. दोस्तों, उनके माता पिता स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्होंने अपने दम पर 600 करोड़ की संपत्ति बनाई थी। तो दोस्तों, चलिए हम video को शुरू करते हैं और जानते हैं कि Dr. Arvind goyal जी के बारे में। उत्तर प्रदेश के रहने वाले अरबपति बिजनेसमैन Dr. Arvind goyal ने अपनी पूरी संपत्ति दान में दे दी है। उन्होंने अपने दम पर 600 करोड़ रुपए की संपत्ति जुटाई थी और अपनी पूरी मेहनत की कमाई को परोपकार के लिए दान में दे दिया है। अपने परिवार और खुद के लिए कुछ नहीं छोड़ा। यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ ने यूपी के मुरादाबाद में रहने वाले Dr. Arvind goyal की तारीफ करते हुए कहा, कलयुग के दानवीर कर्ण बने Dr. Arvind goyal, जिंदगी भर की कमाई 600 करोड़ रुपए गरीबों को दान कर दी। डॉक्टर गोयल ने अपने पास सिर्फ एक घर रखा है जिसमें वो रहते हैं। कौन है डॉक्टर अरविंद कुमार गोयल जी? दोस्तों, यूपी के मुरादाबाद के रहने वाले Dr. Arvind goyal ने अपनी 50 साल की मेहनत में 600 करोड़ रुपए का बिजनेस एम्पायर खड़ा कर दिया था। उद्योगपति डॉक्टर गोयल ने अपनी संपत्ति में सिर्फ खुद के लिए एक घर रख लिया और 600 करोड़ रुपए गरीबों की भलाई के लिए दान में दे दिए। जरूरतमंदों की भलाई के लिए Dr. Arvind goyal ने अपनी पूरी संपत्ति राज्य सरकार के हाथों में सौंप दी है। डॉक्टर गोयल यूपी, महाराष्ट्र, राजस्थान सहित कई राज्यों में वृद्धा आश्रम और अस्पतालों के ट्रस्टी हैं। कोविड के दौर में डॉक्टर गोयल ने लोगों की मदद के लिए अपना खजाना खोल दिया था। इतना ही नहीं, उन्होंने मुरादाबाद के 50 गांवों को गोद लेकर वहां रहने वाले लोगों के लिए मुफ्त खाना और दवा उपलब्ध कराई थी। परिवार ने दिया डॉक्टर गोयल का साथ। दोस्तों, डॉक्टर गोयल के इस फैसले से उनके परिवार को कोई आपत्ति नहीं हुई, बल्कि उनकी पत्नी रेनू और दोनों बच्चों ने उनके निर्णय पर खुशी व्यक्त की है। डॉक्टर गोयल के बड़े बेटे मुंबई में रहते हैं और छोटे बेटे मुरादाबाद में ही रहकर बिजनेस संभालते हैं। उनकी एक बेटी भी है जो बरेली में रहती है। दोस्तों, डॉक्टर गोयल ने 25 साल पहले ही सब कुछ दान कर देने की सोच ली थी। सोमवार 18 जुलाई 2022 की रात अपनी पूरी संपत्ति दान कर देने का ऐलान करने वाले डॉक्टर गोयल ने मीडिया से बताया कि उन्होंने यह निर्णय आज से 25 साल पहले ही ले लिया था। उन्होंने बताया कि मैं एक बार ठंड की महीने में यात्रा कर रहा था। मैंने देखा एक गरीब शख्स ठंड से ठिठुर रहा था। उसके पास तन ढकने के लिए चादर तक नहीं थी, पैर में चप्पल नहीं थी। मैंने अपने जूते उसे दे दिए। कुछ देर बाद ठंड की वजह से मेरी हालत खराब होने लगी। मैंने महसूस किया कुछ देर बिना जूतों के रहने पर मुझे इतनी ठंड लगी, तो इस तरह कितने गरीब लोग ठंड की मार झेलते होंगे। तभी से मैंने बेसहारा लोगों की मदद करनी शुरू कर दी थी। डॉक्टर गोयल जी के माता पिता स्वतंत्रता सेनानी थे। दोस्तों, डॉक्टर गोयल के पिता प्रमोद कुमार जी और माता शकुंतला देवी जी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। उनके दामाद भी आर्मी में कर्नल और ससुर जज थे। गरीबों की मदद के लिए डॉक्टर गोयल को कई बार सम्मानित किया जा चुका है। राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद, पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी, पूर्व राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल और पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम उनको सम्मानित कर चुके हैं। दोस्तों, अगर यह video आपको पसंद आई है, आप video लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें।